नमस्कार, मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित जीके और जीएस को। जीके जीएस में हम लोग इतिहास देख रहे हैं और इतिहास में आज हम लोग देखने वाले हैं इसी वीडियो में क्रांतिकारी आंदोलन का द्वितीय चरण। तो इसे लेकर के हम लोग आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी के द्वारा असहयोग आंदोलन को अचानक से स्थगित कर देने के कारण देखा जाएगा यहाँ पर तो उत्साही युवक जो थे, तो उत्साही युवकों, देश के जो भी उत्साही युवक थे, उन उत्साही युवकों के बीच से गांधी जी का मोह जो था वो भंग हो गया था। अब लोग गांधी जी के अहिंसात्मक रणनीति से असंतुष्ट थे और अधिकांश लोगों का मानना अब ये था कि केवल हिंसा के तरीके से ही अब आज़ादी को प्राप्त किया जा सकता है। तो उस समय के जो भी लोग थे तो वो लोग रूस, चीन, आयरलैंड, तुर्की और मिस्र जैसे देशों से प्रेरित होकर अब ये मानने लगे कि हिंसा के तरीके से ही ब्रिटिश साम्राज्य को उखाड़ के फेंका जा सकता है। तो इस तरीके से अब हिंसा के मार्ग को अपनाया गया। उत्तर भारत में क्रांतिकारी आंदोलन को, तो उत्तर भारत में क्रांतिकारी आंदोलन को देखने के लिए देखते हैं यहाँ पर कि देश में उचित ढंग से क्रांति का संचालन करने के लिए, क्या क्रांति का संचालन करने के लिए 1924 में कानपुर में एक सम्मेलन बुलाया गया युवा क्रांतिकारियों के द्वारा। और युवा क्रांतिकारियों के द्वारा कानपुर में जो सम्मेलन बुलवाया गया उसमें हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना की गई। इसके बाद अगर देखा जाए तो इस संगठन के संस्थापक जो थे वो सचिंद्र सन्याल थे, रामप्रसाद बिस्मिल और चंद्रशेखर आजाद थे। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन ने, ने 1925 में रिवोल्यूशनरी नामक एक पर्चा निकाला जिसमें रूस के तरह भारत में सशस्त्र क्रांति का क्रांति का आह्वान किया। इसका उद्देश्य देखा गया देखा जाए हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का उद्देश्य क्या था तो सशस्त्र क्रांति के माध्यम से ब्रिटिश सत्ता को उखाड़ना, एक संघीय गणतंत्र की स्थापना करना और साथ ही साथ आंदोलन को सफल बनाने के लिए तथा शस्त्र और धन को एकत्र करने के लिए राजनीतिक डकैतियाँ करना, ये इसका उद्देश्य था। किसका उद्देश्य था? तो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का उद्देश्य था। काकोरी कांड को, तो काकोरी कांड क्या है इसको जानते हैं। तो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन ने के द्वारा जो क्रांतिकारी संगठन था इसके द्वारा धन इकट्ठा करने के लिए काकोरी कांड को अंजाम दिया गया था। हम लोग देखें कि इसका मुख्य कार्य क्या था। उद्देश्य में देखे थे कि धन इकट्ठा करने के लिए डकैतियाँ करना है, तो इसलिए धन इकट्ठा करने के लिए काकोरी कांड को इन लोगों ने अंजाम दिया था। 9 अगस्त 1925 को ब्रिटिश खजाना ट्रेन से सहारनपुर से लखनऊ की ओर जा रहा था और बीच में ही उसे काकोरी नामक स्थान पर लूट लिया गया, क्रांतिकारियों के द्वारा लूट लिया गया। तो इसी घटना को काकोरी कांड के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये घटना काकोरी में हुई थी, काकोरी नामक स्थान पर इसे लूटा गया था, इसीलिए इस घटना को काकोरी कांड के नाम से जाना जाता है। इस कांड में दस लोगों ने भाग लिया था और राम प्रसाद बिस्मिल जो थे वो इसमें प्रमुख थे, इसके सूत्रधार थे। दस लोगों ने भाग तो लिया था, लेकिन उनतीस लोगों को इसमें गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार करके मुकदमा चलाया गया उनतीस लोगों पर। और भाग कितने लोगों ने लिया था? दस लोगों ने, और मुकदमा चला था उनतीस लोगों पर। इसके बाद देखा जाए इसमें तो राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में फांसी दे दी गई, अशफाक उल्ला खां को फैजाबाद जेल में फांसी दे दी गई, राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा जेल में फांसी दे दी गई और रोशन सिंह को इलाहाबाद जेल में फांसी दे दी गई। इसके आगे सचिंद्र सन्याल को आजीवन कारावास का सजा हुआ और मन्मथ नाथ गुप्ता को चौदह वर्ष के सख्त कारावास की सजा सुनाई गई और चंद्रशेखर आजाद जो थे वो फरार हुए। इसके बाद हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन जो है वो काकोरी कांड के बाद पुलिस से की सख्ती के कारण हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन कुछ समय के लिए समाप्त के बराबर हो गया, लेकिन उसके बाद में फिर ये अस्तित्व में आया। सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन को देखेंगे कि अब ये क्या है। तो नौ दस सितंबर 1928 को फिरोज शाह कोटला मैदान, जो कि दिल्ली में स्थित है, में चंद्रशेखर के नेतृत्व में एक बैठक हुई, जिसमें युवा क्रांतिकारी इकट्ठा हुए और हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन यानी कि एच आर ए का नाम बदल करके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन रख दिया गया, यानी कि एच एस आर ए रख दिया गया। यहाँ पर क्या चाहिए, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम बदल के हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन रख दिया गया। यहाँ पर एक सोशलिस्ट वर्ड को जोड़ दिया गया। सोशलिस्ट शब्द जो था वो नौजवानों के अंदर समाजवाद की बढ़ती लोकप्रियता का सूचक था। नौजवानों के अंदर अब समाजवाद बढ़ते जा रहा था, तो इसकी लोकप्रियता का सूचक जो था ये सोशलिस्ट वर्ड था। तो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम बदल करके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन रख दिया गया, एक सोशलिस्ट वर्ड उसमें जोड़ दिया गया। अब इसके बाद देखा जाए तो इसका उद्देश्य क्या था, तो इसका उद्देश्य था स्वाधीनता प्राप्त करना और समाजवादी राज्य की स्थापना करना। यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग कि सोशलिस्ट शब्द का उपयोग किया गया है तो समाजवाद पर ज़्यादा बल दिया जाएगा, तो समाजवादी राज्य की स्थापना करना ऐसा उसका उद्देश्य था। यहाँ पर देखा जाए तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन में बम बनाने में सहायता के लिए यतीन्द्र नाथ को कलकत्ता से बुलाया गया।
कि कलकत्ता से वो आकर के और बम बनाने में सहायता करेंगे। इधर साइमन कमीशन के विरोध पर प्रदर्शन में स्कॉट की लाठी से लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद देखा जाए तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन संगठन के जो क्रांतिकारी हैं वो अब स्कॉट से बदला लेना चाहते हैं। स्कॉट से बदला लेने के क्रम में गलती से धोखे से एक पुलिस अधिकारी सैंडर्स की हत्या हो जाती है और इस घटना को भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु ने अंजाम दिया था। लेकिन स्कॉट के बदले में धोखे से यहाँ पर सैंडर्स की हत्या हो गई और ये सैंडर्स की हत्या हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की पहली क्रांतिकारी घटना थी। इसके पहले कोई भी क्रांतिकारी घटना इसमें घटित नहीं हुई थी। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को संगठन के सदस्य भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय असेंबली में बम फेंका और केंद्रीय असेंबली में जब उन लोगों ने बम फेंका तो उस समय असेंबली में ट्रेड डिस्प्यूट बिल तथा पब्लिक सेफ्टी बिल पर बहस चल रही थी और इसी बीच भगत सिंह ने सबसे पहले इंकलाब का नारा दिया था। तो सवाल पूछा जाता है कि इंकलाब का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह ने इंकलाब का नारा दिया था। अब इसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो जो भगत सिंह हैं और बटुकेश्वर दत्त हैं तो इन पर इनको गिरफ्तार करके और इन पर मुकदमा चलाया गया। तो इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। तो इन लोगों पर मुकदमा चलाया गया, असेंबली के तहत जो भी इन लोगों ने हत्या की थी उसका मुकदमा चलाया गया। लाहौर षड्यंत्र केस में 16 क्रांतिकारियों पर मुकदमा चलाया गया। इन क्रांतिकारियों के साथ जेल में सामान्य कैदियों की तरह व्यवहार किया जा रहा था, बल्कि इन लोगों के साथ राजनीतिक कैदियों की तरह व्यवहार नहीं किया जा रहा था। इस कारण से इन कैदियों ने भूख हड़ताल शुरू किया और इन्हीं में एक थे जतीन्द्र नाथ, जिन्होंने चौंसठ दिन के भूख हड़ताल के बाद जो क्या हो गए, शहीद हो गए। इसके आगे देखा जाए तो लाहौर षड्यंत्र केस में 1930 में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी की सज़ा सुना दी गई और 23 मार्च 1931 को इन लोगों को फांसी दे दी गई। आगे देखा जाए तो भगत सिंह इन लोगों में क्या हो रहे थे कि बार बार चंद्रशेखर आज़ाद जो थे, सॉरी चंद्रशेखर आज़ाद जो थे वो बार बार पुलिस को चकमा दे करके और भाग जा रहे थे। अंततः क्या हुआ कि 23 फरवरी 1931 को इलाहाबाद में अल्फ्रेड पार्क में पुलिस से मुठभेड़ में उन्होंने स्वयं को गोली मार ली और वहां पर वो शहीद हो गए। इस प्रकार से इन क्रांतिकारियों के शहीद होने के क्रम में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की रफ्तार धीमी पड़ गई और ये धीरे धीरे समाप्त हो गया।
बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन को देखेंगे अब हम लोग। तो पहले चरण में भी बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन को देखा गया है और फिर से दूसरे चरण में भी बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन को देखा जाएगा यहाँ पर। तो बंगाल में जो क्रांतिकारी आंदोलन हुआ उसमें दूसरे चरण में बंगाल पुनः क्या हुआ कि क्रांतिकारी संगठनों का केंद्र बना और अनुशीलन तथा युगांतर जैसी जो क्रांतिकारी समितियां थी वो पुनः सक्रिय हो गई। इसके बाद देखा जाए तो अनुशीलन गुट के जो मुख्य व्यक्ति थे वो जे एम सेन गुप्त थे और युगांतर के सुभाष चंद्र बोस थे। तो नए क्रांतिकारी आंदोलनों में चटगांव का जो क्रांतिकारी आंदोलन था वो सबसे आगे था और इसके जो नेता थे वो सूर्य सेन थे। सूर्य सेन को लोग प्यार से मास्टर दा भी कहते थे। अब इसके बाद देखा जाए तो 1930 में सूर्य सेन ने इंडियन रिपब्लिक आर्मी की स्थापना की और 18 अप्रैल 1930 को चटगांव स्थित सरकारी शस्त्रागार पर कब्जा कर लिया और वहां इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया, तिरंगा फहराया और अस्थायी सरकार का गठन करके स्वयं ही उसके राष्ट्रपति बन गए। इसके आगे देखा जाए तो 22 मई 1930 को ब्रिटिश सेना तथा इंडियन रिपब्लिक आर्मी के बीच में संघर्ष हुआ और जिसमें क्रांतिकारियों ने शस्त्रागार में आग लगा दी और सूर्य सेन तथा अंबिका चक्रवर्ती के नेतृत्व में ये जलालाबाद चले गए। 16 फरवरी 1933 को सूर्य सेन को गिरफ्तार करके इनके ऊपर मुकदमा चलाया गया और 12 फरवरी 1934 को इन्हें एक साल के बाद में फांसी दे दी गई फांसी दे दी गई और ये शहीद हो गए। बंगाल के क्रांतिकारी आंदोलनों में युवतियों का भी बड़े बढ़ चढ़ करके भाग लिया। इसमें प्रीति लता वाडेकर थी जिन्होंने चटगांव रेलवे इंस्टीट्यूट पर छापा मारा और इस बीच ये शहीद हो गई। इसी क्रम में देखते हैं कि कल्पना दत्त को भी सूर्य सेन के साथ में गिरफ्तार कर लिया गया था और कल्पना दत्त को आजीवन कारावास की सजा दी गई, वहीं सूर्य सेन को फांसी की सजा दे दी गई थी। तो इकतीस में दो स्कूली छात्राओं शांति घोष और सुनीति चौधरी ने जिला अधिकारी की गोली चला करके हत्या कर दी। वहीं देखा जाए तो 1932 में बीना दास ने दीक्षांत समारोह में गवर्नर पर गोलियां चलाई थी। इस प्रकार से देखा जाए तो बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन की गतिविधि बहुत ही तीव्र रही। युवक के साथ में युवतियों ने भी बढ़ चढ़ करके भाग लिया, परंतु सूर्य सेन के शहीद हो जाने के बाद, उन्हें फांसी मिल जाने के बाद देखा जाए तो बंगाल में जो क्रांतिकारी आंदोलन था वो क्या हो गया कि धीरे धीरे समाप्त हो गया। क्रांतिकारी गतिविधियों को देखते हैं हम लोग।
तो यहाँ पर देखेंगे कि पंजाब में क्रांतिकारी गतिविधियों में नौजवान सभा ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नौजवान सभा की स्थापना जो है वो 1926 में हुई थी। ध्यान रहे कि पंजाब में प्रथम क्रांतिकारी गतिविधियों में भी हमने, हम लोगों ने पढ़ा था और ये द्वितीय क्रांतिकारी गतिविधि है जिसमें कि नौजवान सभा ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो इसकी स्थापना 1926 में और संस्थापक इसके भगत सिंह, छबीला दास और यशपाल थे। भगत सिंह इसके महामंत्री थे। इसके नौजवान सभा के मीटिंग में भूपेंद्र नाथ दत्त, जवाहरलाल नेहरू और डांगे ने भाषण दिया था और नौजवान सभा ने रूस के साथ में मिलकर के मित्रता सप्ताह और काकोरी दिवस भी मनाया था। इसके आगे अगर देखा जाए तो चंद्रशेखर आज़ाद के अनुरोध पर भगवती चरण वोहरा ने the philosophy of the bomb नामक दस्तावेज भी तैयार किया था, जिसमें बम बनाने की कला के बारे में विस्तार से बताया गया था। देखते हैं कांग्रेस मंत्रिमंडल के त्याग पत्र को। तो उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध के आरंभ होने पर क्या हुआ कि भारतीय विधानमंडल के सहमति के बिना भारत को युद्ध में शामिल कर दिया गया। इसके विरोध में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्याग पत्र दे दिया। जब कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्याग पत्र दे दिया तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुस्लिम लीग के द्वारा मुक्ति दिवस मनाया गया। त्रिपुरी संकट को देखेंगे जो कि उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। तो 1938 के हरिपुरा अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष सर्वसम्मति से चुना गया था। अब जब 1938 में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष पद पर रहे तो उन्नीस सौ उनतालीस में भी इन्होंने अध्यक्ष पद के लिए भाग लेने के लिए सोचा। तो उन्नीस सौ उनतालीस में होने वाले त्रिपुरी में जो अधिवेशन होने वाला था तो उसमें इन्होंने सुभाष चंद्र बोस ने फिर से अध्यक्ष पद के चुनाव में खड़ा होने के लिए सोचा, लेकिन गांधी जी तथा कांग्रेस के अन्य कार्यकारिणी सदस्य पट्टाभी सीतारमैया को उम्मीदवार के तौर पर सामने लेकर के आए। इन दोनों में सुभाष चंद्र बोस और पट्टाभी सीतारमैया में सुभाष चंद्र बोस की विजयी हुई और ये अध्यक्ष बन गए। लेकिन इस विजय में गांधी जी ने कहा कि ये पट्टाभी सीतारमैया की हार नहीं बल्कि मेरी हार है, ऐसा गांधी जी ने कहा। अब इस बात पर क्या हुआ कि कांग्रेस में कलह शीर्ष पर पहुंच गया। कांग्रेस के कार्यकारिणी सदस्यों में से देखा जाए तो 15 में से 12 सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया और कांग्रेस और कांग्रेस का कलह जो है वो चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया। इस चीज़ को देखते हुए सुभाष चंद्र बोस ने त्याग पत्र दे दिया और सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र देने के बाद से राजेंद्र प्रसाद को त्रिपुरी का अध्यक्ष घोषित किया गया, यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन का अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को घोषित किया गया। सुभाष चंद्र बोस ने जब इस अधिवेशन से त्याग पत्र दिया तो उसके बाद 3 मई उन्नीस सौ उनतालीस को सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया। हम लोग देखेंगे अब सुभाष चंद्र बोस तथा आज़ाद हिंद फौज को। तो यहाँ पर सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस को देखते हैं कि इनका जन्म जो है अठारह सौ संतानवे को हुआ था उड़ीसा के कटक में और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी। इसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पर 2 जुलाई 1940 को सुभाष चंद्र बोस को गिरफ्तार करके कलकत्ता प्रेसिडेंसी जेल में भेज दिया गया और वहाँ पर सुभाष चंद्र बोस ने अनशन किया, जिसके कारण इनकी स्थिति नाजुक होने लगी और उन्हें रिहा कर दिया गया और उसके बाद कलकत्ता के इनके निवास स्थान में ही इन्हें नज़रबंद कर दिया गया। इसके बाद देखा जाए तो 17 जनवरी 1941 को ये चमत्कारी तरीके से गायब हो गए और अफगानिस्तान मास्को के रास्ते जर्मनी पहुंचे। जर्मनी पहुंचकर इन्होंने हिटलर से मुलाकात की और उसके बाद स्वतंत्रता के लिए, भारतीय स्वतंत्रता के लिए हिटलर से इन्होंने सहयोग मांगा। आगे देखा जाए तो इधर टोक्यो में रास बिहारी बोस ने राजनीतिक समस्याओं के विचार के लिए एक सम्मेलन बुलाया और इसी सम्मेलन में टोक्यो में रास बिहारी बोस ने इंडियन नेशनल आर्मी यानी कि आज़ाद हिंद फौज का गठन किया। आज़ाद हिंद फौज की अगर बात की जाए तो इसका प्रथम यानी सबसे पहले परिकल्पना आज़ाद हिंद फौज की कैप्टन मोहन सिंह ने की थी, लेकिन ये असफल रहे थे। तो इस प्रकार से आज़ाद हिंद फौज की स्थापना जो है वो रास बिहारी बोस ने की थी। कहाँ पर? तो टोक्यो सम्मेलन में की थी। कालांतर में देखा जाए तो सुभाष चंद्र बोस को आज़ाद हिंद फौज का सर्वोच्च सेनापति बना दिया गया था और उसका कमान संभालने के बाद इन्होंने दिल्ली चलो का नारा दिया था। तो सवाल पूछा जाता है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इसके बाद अगर देखा जाए तो 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो थे वो सिंगापुर में अस्थायी सरकार की स्थापना करते हैं और ब्रिटेन के विरुद्ध वहाँ पर युद्ध की घोषणा इन्होंने कर दी। इसके बाद देखा जाए तो वो इस अस्थायी सरकार के स्वयं ही राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और सेना अध्यक्ष बने। इसका मुख्यालय जो था वो रंगून था और जर्मनी, जापान तथा इसके समर्थक देशों के द्वारा इस अस्थायी सरकार को मान्यता भी दे दी गई थी। तो तिरालीस में जापान सरकार ने अंडमान तथा निकोबार टापुओं को आज़ाद हिंद फौज को सौंप दिया और सुभाष चंद्र बोस ने इन टापुओं का नाम क्रमशः आज़ाद हिंद फौज का शहीद तथा निकोबार का स्वराज नाम रखा। क्या नाम रखा? तो अंडमान निको अंडमान का नाम शहीद और निकोबार का नाम स्वराज रखा। इसके बाद देखा जाए तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने लक्ष्मीबाई के नाम पर महिलाओं के लिए लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना की और इसके साथ साथ इनके तीन प्रमुख और ब्रिगेड थे, जिसमें Gandhi brigade, Nehru brigade, Subhash Chandra Bose brigade शामिल था। सुभाष चंद्र बोस ब्रिगेड के सेनापति शाहनवाज खां थे। इस क्रम में सुभाष चंद्र बोस ने सैनिकों को आह्वान करते हुए कहा कि तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो सवाल यहाँ से भी पूछा जाता है कि किसने कहा था तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, तो ये सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। इसके आगे 1944 में आज़ाद हिंद के रेडियो के विशेष प्रसारण में सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया। अर्थात महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा। तो सवाल यहाँ से पूछा जाता है कि महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा, तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। इसके बाद देखिए तो फरवरी से जून तक 1944 में आज़ाद हिंद फौज की सेना ने जापानियों के साथ मिलकर वर्मा के साथ युद्ध लड़ा और इस बीच में क्या हुआ कि ब्रिटिश सेना ने रंगून पर अधिकार कर लिया और विवश होकर आज़ाद हिंद फौज को आत्मसमर्पण करना पड़ा। अब देखते हैं आज़ाद हिंद फौज पर मुकदमा चलाया गया। तो इसमें देखा जाए कि आज़ाद हिंद फौज के जो भी अधिकारी थे और सैनिक थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया और नवंबर 1945 में दिल्ली के लाल किला में इन पर मुकदमा चलाया गया। इनमें तीन प्रमुख अभियुक्त थे, शाहनवाज खां, प्रेम सहगल और गुरु बख्त सिंह। इनके बचाव के लिए भुलाई लाल के नेतृत्व में वकीलों के टीम में को गठन किया गया और टीम के द्वारा प्रयास किया गया। बचाव पक्ष के सहायक वकीलों में तेज बहादुर सप्रू, काटजू आसफ अली और जवाहरलाल नेहरू थे। इसके बाद देखा जाए तो तीनों अभियुक्तों को फांसी की सज़ा सुना दी गई और इसके बाद देश में इसकी तीव्र आलोचना हुई और तीव्र प्रक्रिया देख, देश में देखने को मिली, जिससे कि विवश होकर के वायसराय लॉर्ड वेवेल को फांसी की सज़ा माफ़ करनी पड़ी। 18 अगस्त 1945 को टोक्यो से जाते समय सुभाष चंद्र बोस का जो जहाज़ था वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया और उसमें इनकी मृत्यु हो गई। हालांकि आज भी इनकी मृत्यु जो है वो एक रहस्य बनी हुई है। देखते हैं शाही नौसेना का विद्रोह जो कि 1946 में हुआ था। तो यहाँ पर आज़ाद हिंद फौज तथा भारत छोड़ो आंदोलन की घटनाओं को देखते हुए ब्रिटिश भारतीय सेना ने भारतीय सैनिकों को भी प्रभावित किया और इसके बाद 18 फरवरी 1946 को रॉयल इंडिया नेवी ने गैर कमिश्नर अधिकारियों तथा सैनिकों ने बम्बई में विद्रोह कर दिया। कहाँ पर? बम्बई में इन लोगों ने विद्रोह कर दिया। विद्रोह का प्रारंभ जो है वो बम्बई के नौसैनिक प्रशिक्षण पोत एन एस तलवार के सैनिकों द्वारा किया गया। याद रखेंगे इसको कि नौसैनिक प्रशिक्षण पोत एन एस तलवार द्वारा सबसे पहले बम्बई में विद्रोह किया गया और देखते ही देखते ये विद्रोह जो है वो कराची, मद्रास और कलकत्ता में फैल गया। यहाँ पर देखा जाएगा कि नौसैनिकों के विद्रोह के समर्थन में बम्बई में अभूतपूर्व अभूतपूर्व हड़ताल किया गया, हड़ताल का आयोजन किया गया जिसमें 20 लाख मजदूरों ने भाग लिया। कितने मजदूरों ने? तो 20 लाख मजदूरों ने बम्बई में भाग लिया और ब्रिटिश सरकार ने उसके बाद दमनकारी रुख को अपनाया और ब्रिटिश सरकार के दमनकारी रुख को देखते हुए सरदार वल्लभ भाई पटेल तथा मोहम्मद जिन्ना ने क्या किया कि नौसैनिकों पर आत्मसमर्पण करने के लिए दबाव डाला। ये लोग चाहते थे कि नौसैनिक जो है वो क्या कर दे कि आत्मसमर्पण कर दे ब्रिटिशर्स के सामने। नौसैनिकों ने आत्मसमर्पण करते समय कहा कि हम अपने राष्ट्रीय नेताओं के सामने आत्मसमर्पण कर रहे हैं, ना कि ब्रिटेन के सामने आत्मसमर्पण कर रहे हैं। तो इस प्रकार से उन लोगों ने अपनी व्याख्या दी। हैं कैबिनेट मिशन 1946 को। कैबिनेट मिशन 1946 में भारत आया था। तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटनी, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आज़ादी के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो एटनी था। तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटनी ने 15 फरवरी 1946 को कैबिनेट मिशन को भारत भेजने की घोषणा की और 24 मार्च 1946 को, फरवरी में घोषणा हो रहा है, 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन दिल्ली पहुंच गया। इसके सदस्य कौन-कौन थे? तो स्टैफोर्ड क्रिप्स थे, ए बी अलेक्जेंडर और पैथिक लॉरेंस इसके सदस्य थे। इसके आगे देखा जाए तो इसका उद्देश्य क्या था? तो कैबिनेट मिशन का उद्देश्य था संविधान सभा की स्थापना करना और अंतिम सरकार के लिए आवश्यक प्रबंध करना, ये इसका उद्देश्य था। तो इस प्रकार से हमारा जो Modern History है यानी कि आधुनिक भारत का जो क्रम है वो समाप्त होता है। हम लोग आधुनिक भारत को देख लिए, यानी कि स्वतंत्रता संग्राम का जो हमारा पार्ट था उसको हम लोग देख लिए। जैसे कि बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी के द्वारा ये चीज़ कहा गया है कि स्वतंत्रता संग्राम से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो हम लोग ये सब स्वतंत्रता संग्राम को ही देख रहे थे। तो यहाँ पर हमारा स्वतंत्रता संग्राम का क्रम जो है वो समाप्त होता है। अब इसके आगे हम लोग अगले विषय को देखेंगे और तब तक आप लोग मेरे इस चैनल को अपना समझ के लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा। और तब तक मेरे साथ इतने देर तक बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों का।